Welcome to KARM&CO Education, strive to excellence.
Hello दोस्तों, मैं पूनम शर्मा आपका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल KARM&CO Education में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है विराम चिन्ह। इसमें हम जानेंगे कि लिखते समय किस विराम चिन्हों का प्रयोग होता है और विराम चिन्ह क्या है। विराम चिन्ह, विराम का अर्थ है ठहराव, विश्राम, रुकना। लिखते समय विराम को प्रकट करने के लिए लगाए जाने वाले चिन्ह को ही विराम चिन्ह कहते हैं। उदाहरण है, मोहन पढ़ रहा है, सामान्य चिन्ह। ताजमहल किसने बनवाया, प्रश्नवाचक चिन्ह। श्याम आया, आश्चर्यभाव चिन्ह। विराम चिन्ह के प्रकार: विराम चिन्ह, अल्प विराम, पूर्ण विराम, उपविराम, अर्धविराम, योजक चिन्ह, अवतरण, रेखांकन चिन्ह, लाघव चिन्ह, आदेश चिन्ह, विस्मयादि बोधक, प्रश्नवाचक, कोष्टक। आइए जानते हैं अल्प विराम चिन्ह के बारे में। जहाँ थोड़ी सी देर रुकना पड़े वहाँ अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। उदाहरण है नदी, पहाड़, खेत, हवा। राम, सीता और लक्ष्मण जंगल गए। अर्धविराम, जहाँ अल्प विराम की अपेक्षा कुछ अधिक देर तक रुकना पड़े वहाँ अर्धविराम का प्रयोग करते हैं। उदाहरण है सूर्यास्त हो गया, लालिमा का स्थान कालिमा ने ले लिया। दूसरा उदाहरण है सूर्योदय हो गया, चिड़िया चहकने लगी और कमल खिल गए। उपविराम, जब किसी कथन को अलग दिखाना हो तो वहाँ पर उपविराम का प्रयोग करते हैं। उदाहरण है प्रदूषण, एक अभिशाप। दूसरा है विज्ञान, वरदान या अभिशाप। पूर्ण विराम, वाक्य के समाप्त होने पर पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं। उदाहरण है राम घर जाता है, पेड़ से हमें फल प्राप्त होते हैं। प्रश्न चिन्ह, प्रश्न चिन्ह का प्रयोग प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में किया जाता है। उदाहरण है वह क्या लिख रहा है, ताजमहल किसने बनवाया। विस्मयबोधक चिन्ह, यह विस्मयादि बोधक चिन्ह है। अव्यय शब्द के आगे लगाया जाता है। उदाहरण है हाय, आहा, छी, अरे, शाबाश। दूसरा है हाय, वह मारा गया। आहा, कितना सुहावना मौसम है।
निर्देशक चिन्ह। निर्देशक चिन्ह का प्रयोग विषय विवाद संबंधी प्रत्येक शीर्षक के आगे उदाहरण के पश्चात कथोपकथन के नाम के आगे किया जाता है। इसको रेखा चिन्ह के नाम से भी जाना जाता है। उदाहरण है जैसे अनार, आम, संतरा। अध्यापक, तुम जा सकते हो। कोष्टक चिन्ह। कोष्टक चिन्ह का प्रयोग अर्थ को और अधिक स्पष्ट करने के लिए शब्द अथवा वाक्यांश को कोष्टक के अंदर लिखकर किया जाता है। उदाहरण है, विश्वामित्र क्रोध में कांपते हुए ठहर जा। धर्मराज युधिष्ठिर सत्य और धर्म के संरक्षक थे। उद्धरण या अवतरण चिन्ह। किसी कथन को ज्यों या त्यों उद्धृत करने के लिए उद्धरण या अवतरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। उदाहरण है, महाकवि तुलसीदास ने सत्य कहा है, पराधीन सपनेहु सुख नाही। दूसरा उदाहरण है, भारतेंदु जी ने कहा, हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान। योजक चिन्ह। योजक चिन्ह का प्रयोग समस्त पदों के मध्य में किया जाता है। उदाहरण है, सुख, दुख, लाभ, हानि, दिन रात, यश, अपश, तन मन धन। दूसरा है, देश के दीवानों ने तन मन धन से देश की रक्षा के लिए प्रयत्न किया। लाघव चिन्ह। किसी बड़े शब्द को संक्षेप में लिखने के लिए कुछ अंश लिखकर लाघव चिन्ह लगा दिया जाता है। इसको संक्षेपण चिन्ह भी कहते हैं। उदाहरण है, उत्तर प्रदेश के लिए उत्तर प्रदेश, यानी इसको हम थोड़ा छोटा करके लिख देते हैं। डॉक्टर के लिए डॉक्टर, इंजीनियर के लिए इंजीनियर। विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह विवरण चिन्ह का प्रयोग वाक्यांश के विषय में कुछ सूचक, निर्देशक आदि देने के लिए किया जाता है। उदाहरण, वनों से निम्न लाभ है। इस देश में बड़ी बड़ी नदियाँ हैं। विस्मरण चिन्ह। विस्मरण चिन्ह का प्रयोग लिखते समय किसी शब्द को भूल जाने पर किया जाता है। उदाहरण, मैं पिताजी के साथ गया। हमें रोजाना अपना कार्य चाहिए, यानी करना चाहिए।
पदलोप चिन्ह, उदाहरण, राम ने मोहन को गाली दी। उदाहरण, मैं सामान उठा दूँगा। पर ये पदलोप चिन्ह है, यानी वाक्य को पूरा करने से पहले रुक जाना। मेरी वीडियो यहीं समाप्त होती है। उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।